हे गाईज मेरा नाम है करनसौन स्वागत आप सभी का मारे यूटूब चैनल करकेट जी में है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बढ़ाऊ हूँ कि BCCI के ट्रैल्स के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं दो तरीके हैं रजिस्ट्रेशन करने के ऑफ़लाइन और ऑनलाइन तो सबसे पहले हाम बात करते हैं ऑफलाइन कैसे रजिस्ट्रेशन करें दोश्तो हर एक स्टेट का एक करकेट एशोशीय слon होता है जो सारा कुछ मैनेज करता है जैसे UP का हो गया UPCA, दिल्ली का हो गया DDCA, उत्राखन का हो गया UCA, बिहार का हो गया BCA, मुंबई का हो गया MCA, राजिस्तान का हो गया RCA इसे ही हर एक Federal States जहां पर BCCA ने मान्यता दी हूती है, उसका एक क्रिकेट एस उस्ते शोटी होता है, जभी राजिस्तट्रेशन ओपन होते हैं, तो आप अपने राजिस्ते शोटी हैं जो भी आपका राजिस्ते शोटी हैं उसके office मес जाकर यहां पे वह बोलते हैं कि इस जग या रजिस्टेशन तो कर लेंगे लेकिन पहले पदा तो चले कि किस जगह पर रजिस्टेशन करना होता है तो गाईज इसका जवाब में आपको वीडियो के एंड में दूँगा तो गाईज अभी हम बात करते हैं ओनलाइन रजिस्टेशन कैसे करें हर एक क्रिकेट हैं तो आप वहाँ जाकर रजिस्टेशन कर सकते हैं तो आप बात करते हैं कि ट्रैल की डेट कैसे बदा करें और रजिस्टेशन की डेट कैसे बदा करें और कैसे बदा करें कि ऑफलाइन रजिस्टेशन कहां पर हो रहे हैं किस जगह पर ऑफलाइन रजिस्टेशन हो रहे ह जैसे आप उस link पर click करोगे तो आपके सामने आपकी cricket association की website खुल जाएगी वहाँ पर आपको all total detail मिल जाती है आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है कोई video देखने की जरूरत नहीं है वहाँ पर आपको सारी information मिल जाती है कोई भी update आती है तो आपका जो भी cricket association है वो उस website पर update कर देता है और guys आपको अगर easy तरीका चाहिए कोई effort नहीं करना है तो आप में को Instagram पर follow कर सकते हैं अगर कोई भी update आती है ट्रैल डेट रजिस्टेशन की डेट हर एक स्टेट की कोई भी स्टेट हो तो मैं Instagram पर update कर दूँगा आप Instagram पर follow करना ना बुढ़ाए